Assalamualaikum, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त anda paratha की recipe लेकर आई हूँ, जिसके लिए ना ही आपको आटा गूंदना पड़ेगा, ना ही पेड़े बनाने पड़ेंगे, ना ही बार बार बेलने का झंझट होगा, लेकिन फिर भी ये इतने मज़ेदार दिखने वाले जो paratha अंडे हैं ना, वो आपके बन के तैयार हो जाएंगे। आप सुबह लेट उठे हो, आपके पास आटा गूंदा हुआ नहीं है, सिर्फ 10 मिनट है आपके पास, बच्चों को स्कूल का लंच बॉक्स बना कर देना है, सिर्फ 5 से 10 मिनट में ये मज़ेदार सी recipe जो है वो बन के तैयार हो जाती है। तो इस recipe को जानने के लिए आपने सिर्फ एक काम करना है कि वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बाउल में मैं शामिल करूँगी एक अदद अंडा शामिल कर देंगे। उसके बाद इसके अंदर शामिल करेंगे एक कप दूध, बॉयल किया हुआ मिल्क है ये, हाफ़ टी स्पून इसके अंदर मैं नमक का शामिल करूँगी, 1 टीस्पून मैं यहाँ पर शामिल करूँगी चीनी का। चीनी से ये मीठा नहीं होगा, लेकिन हम इससे जो पराठे बनाएंगे ना उससे इसका कलर बहुत प्यारा आएगा। हाफ़ टी स्पून ही मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स शामिल कर दूँगी, यानी कुटी हुई लाल मिर्च। और अब इन सबको अच्छे तरीके से ना आपने बीटर की हेल्प से ना मिक्स कर लेना है, ताकि ये जो तमाम मटीरियल है ना वो यकजान हो जाए। और उसके बाद यहाँ पे अब मेरे पास है एक कप गंदम का आटा। आप चाहे तो सेम recipe मैदे में भी बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इसको हेल्दी बनाने के लिए ना एक कप गंदम का आटा ले रही हूँ, जिसे मैं छान के यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। आटा शामिल करने के बाद अब यहाँ पे इन तमाम चीज़ों को ना अपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। एक लम्स फ्री जो इसका बैटर है वो आपने तैयार कर लेना है। जब तक मैं यहाँ पे इसे तैयार कर रही हूँ, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो अभी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना तो बिल्कुल नहीं भूलना, और बेल आइकन को भी आप लोग ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिले। यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और अब इसकी मैं कंसिस्टेंसी आपको चेक करवा देती हूँ कि जब आप इसे चम्मच की बैक साइड पे कोट कर रहे हो ना, तो ये इस तरीके से कोट हो रहा है। तो ये जो है ना, ये इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इस कंसिस्टेंसी से जब आप लोग इसके पराठे बनाओगे ना तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के बन के तैयार होंगे। इसे एक साइड पे रखेंगे। एक बाउल में मैं शामिल करूँगी 3 अदद अंडे, और अंडों के साथ ही अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप किया हुआ शामिल कर दूँगी, फाइनली चॉप्ड ऑमलेट स्टाइल में कटिंग है ये। इसके साथ यहाँ एक हाफ टमाटर को मैंने चॉप करके रखा हुआ है, बीज समेत वो शामिल कर देंगे। 2 से 3 अदद हरी मिर्चें भी मैंने चॉप करके रखी हुई हैं, वो भी इसके अंदर शामिल कर देंगे। और अब हम इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। हाफ़ टी स्पून मैं नमक का शामिल करूँगी, 1 टीस्पून भरकर मैं शामिल करूँगी कुटी हुई लाल मिर्च का, और हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पर शामिल करूँगी पिसी हुई काली मिर्च का। अब इन तमाम चीज़ों को आपने बीटर की हेल्प से ना अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि अंडे में तमाम चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। इसकी मिक्सिंग करके इसको एक साइड पे रखेंगे और अब एक पैन को रखेंगे आप लोग चूल्हे के ऊपर, और इसको बस अब आपने ना हल्का सा ऑयल के साथ ना ग्रीस कर लेना है, ज़्यादा आपने ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। ऑयल के साथ पैन को ग्रीस करने के बाद एक इस तरह की जो डोंगी हर घर में मौजूद होती है वो भरकर हम लोग इसके अंदर शामिल करेंगे। और पैन को आपने इस तरह हिला जुला के ना सारे का सारा जो बैटर है ना सारी साइड्स पे फैला देना है, इजीली ये फैल जाएगा, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पैन को बस आपने ज़्यादा गर्म नहीं करना। जैसे ही एक साइड से आपको पता चल जाएगा, ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा कि एक साइड इसकी कुक हो चुकी है, फिर आपने इसकी साइड को चेंज करना है। पहले आपने जब ये गीली होगी तब इसकी साइड को चेंज बिल्कुल नहीं करना। एक चम्मच या स्पैचुला की हेल्प से ना आपने इजीली ये इसकी साइड्स रिमूव हो जाएंगी, इसकी साइड को चेंज कर देना है। अगर आप चाहें तो आप इसके ऊपर ऑयल भी अप्लाई कर सकते हैं और चाहें तो इसे ऑयल के बगैर भी बना सकते हैं। या दोनों तरीके से बहुत ही सॉफ्ट paratha जो है ना वो बन के तैयार होता है। दूसरी साइड पे जैसे ही हल्का सा कलर आ जाएगा तो मैं इसकी साइड को चेंज कर दूंगी और मैं भी यहाँ पे इसके ऊपर हल्का सा जो ऑयल है ना वो लगा दूंगी ताकि ये बहुत ही प्यारा सा ज़बरदस्त सा सॉफ्ट सा मिल्की सा जो हमारा paratha है ना वो बन के तैयार हो। हल्का सा इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे वन टीस्पून के करीब और उसके बाद आप paratha भी लगा सकते हो। और अब इसको दोनों साइड्स पे बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आने तक के लिए ना आपने इसे फ्राई कर लेना है। ये देखिए हमने इसके अंदर जो चीनी शामिल की थी ना उससे इसका कलर देखिए कितना ज़बरदस्त आया है और ये बहुत ही सॉफ्ट जो है ना पराठे बन के तैयार होते हैं। ऐसे भी आप ये पराठे किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हो, चिकन के सालन के साथ, किसी भी सब्ज़ी के साथ भी आप इसे एंजॉय कर सकते हो। दोनों साइड्स पे इस तरह का प्यारा सा गोल्डन कलर आने तक के लिए आपने इसे फ्राई करके एक साइड पर रख देना है। अब उसी पैन को मैं चूल्हे के ऊपर रखूँगी, एक टेबल स्पून ऑयल शामिल करेंगे और जो अंडे का बैटर हमने मिक्स करके रखा हुआ है ना उसमें से हाफ़ कप इसके ऊपर शामिल कर देंगे पैन के अंदर। और जब ये हल्का सा डन हो जाएगा तो फिर जो आपने paratha सेक के रखा है वो आपने इसके ऊपर ना इस तरीके से रख देना और इसे स्पैचुला की हेल्प से आपने प्रेस करना है ताकि जो हमारा ऑमलेट है ना वो अच्छे तरीके से पराठे के साथ ना स्टक हो सके। बहुत ही मज़ेदार और मज़े की यम्मी सी ये जो recipe है ना वो बन के तैयार होती है। और सबसे मज़े की बात यह है कि झटपट से बन जाती है। एक से डेढ़ मिनट के बाद अब आपने इसकी साइड को चेंज करना है। तो यहाँ पे देखिए माशाल्लाह अंडे का कितना प्यारा गोल्डन सा कलर आ गया है, अंडा अच्छे तरीके से पक चुका है। तो अब हम इसे पैन से निकालेंगे और ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त हमारा जो बग़ैर आटा गूंदे, बग़ैर बेले, बग़ैर पेड़े बनाए बहुत ही मज़ेदार सा हमारा लिक्विड डो के साथ जो anda paratha वो बनके बिल्कुल तैयार है। breakfast के लिए ये बहुत ही अच्छी recipe है, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए, टी टाइम स्नैक्स के लिए, हल्की फुल्की भूख के लिए ये बहुत ही झटपट और आसान सी recipe है। सिर्फ 10 से 12 मिनट में ये बनके तैयार हो जाने वाली है। और ये देखिए माशाल्लाह इसकी फ़ाइनल लुक कितनी ज़्यादा प्यारी है और बहुत ही सॉफ्ट मक्खन की तरह मुंह में घुल जाने वाले ये जो paratha अंडा है ना वो बनके तैयार होते हैं। तो आप लोगों ने मेरी इस recipe को ज़रूर ट्राई करना है और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में आकर बताना भी है कि आपको मेरी ये यमी यमी recipes कैसी लग रही हैं। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।